जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से आप लोगों की स्टडी चल रही होगी। तो इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं विष के दांत। इस चैप्टर के जितने भी सारे क्वेश्चन लिए गए हैं वो सारे के सारे ऑब्जेक्टिव प्रश्न लिए गए हैं। तो आइए सबसे पहले हम विष के दांत के लेखक का नाम जान लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं लेखक का नाम है नलिन विलोचन शर्मा, ठीक है। अब हम इसको ट्रिक से याद कर लेते हैं। ट्रिक से कैसे याद करेंगे, देखिए विष के दांत यानी जहरीला दांत, और जहर वाला दांत कहाँ रहता है? नाला के अंदर रहता है। कहाँ रहता है? नाला के अंदर। तो नाला को रिलेट करो नलिन से, और नलिन जैसे ही आएगा तो आपको पता चल जाएगा कि वो नलिन विलोचन शर्मा ही है इस पाठ के लेखक के नाम, है ना। तो विष के दांत का जब भी अगर जिक्र करे या पाठ के इस का नाम पूछे कि इसके लेखक का नाम क्या है, तो आप कह देना कि ओ विष के दांत यानी जहरीला दांत, और जहरीला दांत कहाँ रहता है? नाला के अंदर, और नाला को रिलेट कर लेना नलिन से। नलिन जब ये पता लगेगा कि आपको पता चल जाएगा कि नलिन विलोचन शर्मा है, ठीक है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, एक एक करके लेते हैं और क्वेश्चन समझने की पूरी कोशिश करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं पहला प्रश्न है कि विष के दांत क्या है, विष के दांत शीर्षक पाठ की विधा है। ये हमारे पास जो देख रहे हैं ये 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है फर्स्ट सिटिंग में। तो ऑप्शन ए में है निबंध, और बी में है कहानी, सी में रेखाचित्र और डी में है डायरी। तो इसका जो करेक्ट आंसर है भैया वो है कहानी, option B is the right answer. आइए इसी प्रकार हम दूसरा प्रश्न लेते हैं। दूसरा प्रश्न कहता है कि मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी, है ना। मदन के लिए क्या खाना मामूली बात थी, यह क्वेश्चन 2021 के एनुअल एग्जाम सेकंड सिटिंग में पूछा जा चुका है। इस बार के लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पे ऑप्शन देख सकते हैं, ऑप्शन ए में है दुत्कार, और ऑप्शन बी में है प्यार, और सी में है मार, और डी में है फटकार। तो इसका करेक्ट आंसर होगा भैया मार। अब ये मार मत समझ लेना कि भात का मार, जैसे चावल वगैरह पसाते हो ना उसका मार मत समझ लेना, ठीक है। ये मार है पिटाई के रूप में, ठीक है। यानी मदन के लिए पिटाई खाना आम बात था, मार खाना आम बात था। और ये क्वेश्चन 2021 के एनुअल एग्जाम में भी आ चुका है, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक हम तीन लेते हैं। प्रश्न क्रमांक तीन क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा। प्रश्न क्रमांक तीन कहता है नलिन विलोचन शर्मा द्वारा लिखित कहानी निम्न में कौन है, यानी कौन सी कहानी है इसमें ये पता करना है। देखिए मछली, तो मछली भी नहीं है, अक्षरों की कहानी का कहानी ये भी नहीं है, विष के दांत ये सही आंसर है, विष के दांत है। नलिन विलोचन शर्मा द्वारा जो लिखित कहानी वो विष के दांत है, ठीक है ना। अगर मैं आपसे पूछूं कि विष के दांत के लेखक कौन है तो नलिन विलोचन शर्मा बोलेंगे। यह क्वेश्चन 2021 के एनुअल एग्जाम सेकंड सिटिंग में आ चुका है, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक हम चार की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक चार क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा। देखिए प्रश्न क्रमांक चार कहता है कि नलिन विलोचन शर्मा का जन्म डैश ईस्वी में हुआ था। नलिन विलोचन शर्मा का जो जन्म है ये डैश ईस्वी में हुआ था, 1914 या 1915।
या 1916 या 1917। देखो भैया इसका करेक्ट आंसर 1916 ईस्वी और बिहार के पटना जिला में इनका हुआ था। 1916 ईस्वी में बिहार के पटना जिला में इनका जन्म हुआ था। यह क्वेश्चन 2019 के एनुअल एग्जाम फर्स्ट सीटिंग में आ चुका है, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक हम पांचवा, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रश्न क्रमांक पांच कहता है कि नलिन विलोचन शर्मा का जन्म कहाँ हुआ था। जैसा कि ऊपर वाले क्वेश्चन में मैंने बताया था ना कहाँ हुआ था। देखो सिमरिया या बलिया या उनवाव उन्नाव, है ना, या डी पटना। तो मैंने आपको बताया था ना Patna, Patna is the right answer. और यह क्वेश्चन 2021 के एग्जाम में आ चुका है और इस बार के लिए बोर्ड मॉडल भी है, यानी बोर्ड मॉडल की दृष्टि से है। चलिए प्रश्न क्रमांक हम छः की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक छः क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा। तो प्रश्न क्रमांक छः कहता है कि गिरधर लाल का बेटा है, खोखा है या कासू है या मदन है या आलो है। बताइए इसका, यानी गिरधर लाल का बेटा कौन है? तो भैया मदन है, बड़ा शैतान बच्चा था, है ना, मैं मदन, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक हम सात की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक सात क्या कहता है, खोखा किस कहानी का पात्र है? बताइए खोखा किस कहानी का पात्र है? विष के दांत का या बहादुर का या मछली का या नाखून क्यों बढ़ता है इसका, है ना। तो भैया सात का करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना। देखो देखो खोखा जो है वो किस कहानी में है? विष के कहानी में है, तो इसका मतलब विष के दांत का ही पात्र होगा, है ना। तो खोखा किस कहानी का पात्र है? विष के दांत का, यानी विष के दांत में, विष के दांत जो कहानी इसमें जिक्र हुआ है खोखा का, ओके, बाकी में नहीं हुआ है, ओके। चलिए प्रश्न क्रमांक हम आठ की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक आठ क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा कि मदन किसका बेटा है। ये 2021 के बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है और इस बार के लिए बोर्ड मॉडल भी है, ठीक है। तो मदन किसका बेटा ये पूछा जा रहा है आपसे, है ना। तो सेन साहब का, या बी में है गिरधर लाल का, या सोफर का, या क्या है अखबार नविस का, क्या है अखबारन विस का। तो भैया इसका करेक्ट आंसर है बी में गिरधर लाल का, ठीक है, गिरधर लाल का। किसका है बेटा? गिरधर लाल का। तो आठ का करेक्ट आंसर हो गया भैया बी, है ना। आइए भैया अब हम देखते हैं प्रश्न क्रमांक नौ की ओर। प्रश्न क्रमांक नौ क्या कहता है कि सेन साहब की कितनी लड़कियां थी? सेन साहब की कितनी लड़कियां थी? दो या तीन या चार या पाँच। ये क्वेश्चन 2021 के बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है और इस बार के लिए बोर्ड मॉडल है, है ना। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो भैया सेन साहब की कितनी लड़कियां थी? पाँच, यानी option D the right answer, okay. आइए दोस्तों अब हम लेते हैं प्रश्न क्रमांक दस। तो दस हम पढ़ लेते हैं। प्रश्न क्रमांक दस क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा।
कि सीमा, रजनी, आलो, शेफाली, आरती पांचों किन की बेटियां हैं? एक दो तीन चार पाँच है, पांचों किन की होगा? जैसे ऊपर पढ़े तो उन्हीं की बेटियां होगी, है ना। पांचों किन की बेटियां हैं? तो देख लो भैया, ये जो है भैया सेन साहब की है। किनका है? सेन साहब की। Option C the right answer. Seema, Rajni, Alo, Shefali, Aarti पांचों किन की लड़कियां हैं? सेन साहब की है, गिरधर लाल की नहीं है, ठीक है। तो सेन साहब इसका राइट आंसर हो गया। आइए प्रश्न क्रमांक हम ग्यारह की ओर चलते हैं, है ना। तो प्रश्न क्रमांक ग्यारह क्या कहता है, ध्यान से देखिए कि उम्मीद बुढ़ापे की आंखों का तारा है। उम्मीद बुढ़ापे की आंखों का तारा है, मदन, खोखा, रजनी या शेफाली। बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना। देखो ये इसका करेक्ट आंसर है Khokha, option B the right answer. आइए प्रश्न क्रमांक हम बारह की ओर चलते हैं। तो प्रश्न क्रमांक बारह कहता है कि किसके अनुसार सेनों के, अ, सेनों ने सिद्धांतों को भी बदल लिया था? किसके अनुसार सेनों ने सिद्धांतों को भी बदल लिया था? दो हज़ार अठारह के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है फर्स्ट सिटिंग में। तो ए बेटियों के अनुसार, बी खोखा के अनुसार, सी मदन के अनुसार और डी गिरधर लाल के अनुसार। तो बारह का करेक्ट आंसर क्या होगा, है ना। तो option B the right answer, Khokha के अनुसार। आइए प्रश्न क्रमांक हम, अ, चलते हैं तेरह की ओर, है ना। तो प्रश्न क्रमांक तेरह क्या कहता है, जरा ध्यान से देखिएगा कि, अ, तेरह जो कहता है खोखा के दांत किसने तोड़े? बताइए खोखा के दांत किसने तोड़े? मदन ने या मदन के दोस्त ने या सेन साहब ने या गिरधर ने? बताइए कौन तोड़ा होगा, है ना। ये दो हज़ार उन्नीस के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, है ना। तो भैया मदन ने तोड़ दिया। किसने? खोखा के दांत किसने तोड़ा? तो मदन ने तोड़ दिया, है ना। चलो बेचारे के बत्तीसी झाड़ दिया, ठीक है। चलिए प्रश्न क्रमांक हम, अ, चौदह की ओर चलते हैं। तो चौदह कहता है कि सेन साहब की कार की कीमत है। दो हज़ार उन्नीस के एनुअल एग्जाम सेकंड सिटिंग में पूछा जा चुका है कि सेन साहब की कार की कीमत है, बताइए, साढ़े सात हज़ार और साढ़े आठ हज़ार, साढ़े नौ हज़ार, साढ़े सात लाख। हज़ार में तो कार बिकता नहीं, कौन होना चाहिए, लाख वाला होना चाहिए या हज़ार वाला होना चाहिए, बताइए, है ना। तो चौदह का सही आंसर क्या होगा, साढ़े सात हज़ार। क्या है, साढ़े सात हज़ार, यानी ऑप्शन is the right answer, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, आ, लाख नहीं है तो हज़ार में ही मार लो, ओके। चलिए कंफ्यूज मत हो जाना। प्रश्न क्रमांक हम पंद्रह की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक पंद्रह कहता है कि सेन साहब की आंखों का तारा है। सेन साहब की आंखों का तारा क्या है, कार है या खोखा है या फिर खोखी है या उपयुक्त सभी, है ना। 2019 के एनुअल एग्जाम सेकंड सीटिंग में पूछा जा चुका है। ओके, तो बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो भैया इसका करेक्ट आंसर होगा खोखा, option B the right answer. चलिए प्रश्न क्रमांक हम 16 की ओर चलते हैं। 16 क्या कहता है देखिए, 16 कहता है कि मोटर को कोई खतरा हो सकता है तो डैश से। मोटर को किससे खतरा था? खोखा से या मदन से या सीमा से या शेफाली से? दोनों लड़की तो न, हमको नहीं लगता है कि दोनों नटखट होगी, यह दोनों में से नटखट होगा। दोनों में से कौन है बताइए? मदन से या खोखा से खतरा था? 2019 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, है ना। तो 16 का सही आंसर है खोखा। खोखा से किसको खतरा था? मोटर को, है ना। मोटर कार को क्या था? खोखा से खतरा था। चलिए प्रश्न क्रमांक हम 17 लेते हैं। प्रश्न क्रमांक 17 कहता है कि ऐसी ही लड़के, क्या है, ऐसे ही लड़के आगे चलकर गुंडे चोर डाकू बनते हैं, यह पंक्ति कहानी के किस पात्र ने कही है? सेन साहब की धर्मपत्नी ने या फिर गिरधर ने या सेन साहब ने या सोफर ने, किसने कहा होगा? ये 2018 के एनुअल एग्जाम सेकंड सीटिंग में पूछा जा चुका है, है ना। तो भैया सेन साहब ने कहा है। किसने कहा है? सेन साहब ने। Option A the right answer. प्रश्न क्रमांक 18 ले लेते हैं। प्रश्न क्रमांक 18 कहता है गिरधर लाल सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? गिरधर लाल जो था वो सेन साहब की फैक्ट्री में क्या था? किरानी, ड्राइवर, अकाउंटेंट या इनमें से कोई नहीं? तो बताइए इसका सही आंसर क्या होगा। ये 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा भी जा चुका है और ये बोर्ड मॉडल भी है इस बार के दृष्टि से, है ना। तो इसका करेक्ट आंसर, अ, क्या होगा, है ना। तो भैया इसका सही आंसर है किरानी। ओके, चलिए अगला हम प्रश्न लेते हैं, प्रश्न क्रमांक 19। प्रश्न क्रमांक 19 कहता है कि हिंदी कविता में प्रपद्यवाद के प्रवर्तक कौन है? ऑप्शन ए में है मैक्स मुलर, बी में है नलिन विलोचन शर्मा, सी में है अशोक वाजपेयी। तो भैया ये जो हमारे पास 2021 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है और इस बार के लिए बोर्ड मॉडल भी है। तो इसका करेक्ट आंसर है Nalin Vilochan Sharma, option B the right answer. Okay, चलिए प्रश्न क्रमांक हम 20 की ओर चलते हैं। प्रश्न क्रमांक 20 क्या कहता है कि किनकी लड़कियां तहजीब और तमीज की क्या है जीती जागती मूर्त है? बताइए। ए में गिरधर लाल की, डॉक्टर साहब की, सेन साहब की या इंजीनियर साहब की? बताइए इसका सही आंसर क्या होगा, है कि नहीं? तो देखो इसका सही आंसर है सेन साहब की। क्या? सेन साहब इसका राइट आंसर होगा, ठीक है, option C the right answer.
आइए अगला हम दे, देखते हैं इक्कीस में। इक्कीस कहता है कि सीमा, रजनी, आलो, शेफाली, आरती पांचों किनकी बहनें थी? मदन की या खोखा की या लेखक की या फिर सेन साहब की? ये 2020 के एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा खोखा की। क्या? खोखा की ये पांचों बहना हैं। ओके, आई होप कि आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया तो लाइक करना एंड दोस्तों को भी शेयर करना। अगली वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए बाय।